हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लोग शुरू करते हैं pointers का हमारा अगला लेक्चर है। तो हमने लास्ट लेक्चर में देखा था कि हमने देखा था एम परसेंट का क्या यूज़ होता है, हमने देखा था कि pointers क्यों चाहिए हमें, लाइक मतलब हमारे पास एक मेमोरी है, जैसे हमने इंट आई लिखा और फिर से हमने डिक्लेयर मतलब इसे इनिशियलाइज कर दिया, मान लो आई इक्वल टू टेन, तो इसकी ना एक मेमोरी स्पेस में वैल्यू पे स्टोर होता है। मान लो आई जो है मेरा वो सेवन हंड्रेड पे स्टोर है टेन, तो मेरे को एक्सेस करने के टाइम पे इस सेवन हंड्रेड की ज़रूरत पड़ेगी। फिर हमने देखा कि अगर मेरे को लोकेशन चाहिए आई की, कि मेरे को पता करना है आई की जो लोकेशन आई किस एड्रेस पे स्टोर है, तो मैं एम परसेंट आई का यूज़ करके इसको पता कर सकता हूँ। ठीक है, तो हमने यहाँ तक देख लिया था। अब हम बात करेंगे declaration ऑफ pointers की, कि मतलब हमें pointers को कैसे डिक्लेयर करना है, क्या सिंटैक्स होता है डिक्लेयर करने के लिए, वो सब देखेंगे। तो देखो, सबसे पहले pointers जो होते हैं ना वो वेरिएबल होते हैं जो मतलब किसी दूसरे वेरिएबल के एड्रेस को पॉइंट कर रहे हैं। अगर आप डेफिनेशन के वे में बोलो तो pointers are variable that stores address of other variables. अगर मैं इसे लिखूं लिखूं क्या यार, लिख लेना, pointers are variable that stores that store address of other variables. ठीक है, ठीक है भाई, तो हमने एड्रेस निकाल लिया। मान लो हमने किया C out of M percent I and L, मैंने इससे पहले लिख रखा था int I I is equal to ten ऐसे करके कर रखा था, और मैंने आई का एड्रेस निकाल लिया यहाँ से। ठीक है, अब मान लो मैं एक पॉइंटर बनाना चाहता हूँ जिसमें मैं इसका एड्रेस स्टोर कर सकूँ आई का। तो ठीक है, मैं कोई एक पॉइंटर बनाना चाहता हूँ, पॉइंटर पी, जिसमें मैं आई का एड्रेस स्टोर कर सकूँ। बट मैं ये जो पॉइंटर है ना, ये बनाऊँगा कैसे? तो ये पॉइंटर बनाने का सिंटैक्स होता है। पॉइंटर बनाने का सिंटैक्स हम लोग कैसे देखेंगे, हमारा ये जो आई है ना वो क्या है, वो इंट टाइप का है, इसका डेटा टाइप इंट है ना। तो सबसे पहले हम लिखेंगे इंट, फिर हम लगाएंगे एक स्टार, फिर हम अपने पॉइंटर का जो भी नाम देना चाहते हैं, पी, पी टी आर या कोई भी नाम देना चाहते हैं वो लिख देंगे। तो हम, मैं, मान लो मैंने पी नाम दिया है अपने पॉइंटर का। तो सबसे पहले हमने अपना जो वेरिएबल वो जिस टाइप का है वो डेटा टाइप लिखा, उसके बाद हमने एक स्टार लगाया और फिर हमने अपने पॉइंटर का नाम लिखा और इसके आगे लिख दिया इसका एड्रेस एम परसेंट आई। तो ये जो है ना, ये आपके पॉइंटर declaration का सिंटैक्स है। इस तरीके से ही हम pointers को डिक्लेयर करते हैं कि मतलब जिस टाइप का अपना वेरिएबल है वो इसका डेटा टाइप होगा, फिर हम एक स्टार लगाएंगे, फिर हम अपने पॉइंटर का नाम देंगे और उसमें अपने वेरिएबल का एड्रेस स्टोर कर देंगे। तो हमारा जो पी पॉइंटर है ना, उसमें हमारे आई वेरिएबल का एड्रेस स्टोर हो गया है। ठीक है, यहाँ तक हो गया। अब इसको मतलब अब देखो जैसे ये है ना, int star p is equal to M percent I, इसको पढ़ेंगे कैसे? ये है मतलब p is a pointer, p is a pointer pointing to an integer, pointing to an integer. इस तरीके से p is a pointer, p is a pointer pointing to an integer, क्योंकि इसका डेटा टाइप इंटीजर है ना, तो ये पॉइंटर इंटीजर को पॉइंट कर रहा है, इस तरीके से इसे पढ़ेंगे। ठीक है, अब जिस टाइप का वेरिएबल का एड्रेस स्टोर करना है, हम उसी टाइप का डेटा टाइप लेंगे, ये भी मैं बता चुका हूँ, ठीक है। अब देखो, अब हमारे पास आई था, ठीक है, हमारे पास पहले सिर्फ आई था, हमने एम परसेंट आई करके इसका एड्रेस निकाल लिया। मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था कि एम परसेंट आई ये एड्रेस ऑफ ऑपरेटर होता है एम परसेंट। तो हम, हमारे पास आई था, हमने एम परसेंट आई करके एड्रेस निकाल लिया। अब मान लो ऐसा हो कि आपके पास मतलब एड्रेस हो, आपको ये पता हो कि आई हाँ इस मतलब मान लो 700 पे स्टोर है, आपको ये पता है कि हाँ ठीक है, जो मेरे मेमोरी स्पेस में जो आई स्टोर्ड है ना वो 700 पे, आपके पास एम परसेंट आई की वैल्यू है, और आपसे क्वेश्चन पूछा है भाई ला मतलब कि ठीक है आई का ये एड्रेस है, अब तू मेरे को वैल्यू दे दे कि आई की वैल्यू क्या है। तो वो मतलब फाइंड करने के लिए भी एक तरीका होता है, उसे हम बोलते हैं dereferencing. dereferencing इसमें क्या होता है, इसमें होता है कि आपको मतलब ये दिया होगा कि ठीक है आपका आई जो है वो 700 पे स्टोर है आपके मेमोरी स्पेस में, आपको इसकी वैल्यू बतानी है। तो देखो जैसे कि मैंने लिखा इंट आई, ठीक है, अब ये मेरे को पता है कि हाँ ये कहीं पर स्टोर्ड है, ये 700 पे स्टोर्ड है। तो अगर मैं डायरेक्टली ये करूँगा ना, जैसे कि इसके लिए मैंने एक पॉइंटर डिक्लेयर किया हुआ है, जैसे मैंने पॉइंटर बना दिया int star p is equal to M percent I, ठीक है। तो अगर मैं ये करूँगा ना सी आउट स्टार पी, तो ये जो है ना ये dereferencing हो गया, ये हम dereferencing कर रहे हैं। dereferencing में क्या होता है ना कि यार हम लोग ना मतलब हमारे पास एड्रेस पहले से है, इसका एड्रेस है, हमको वैल्यू चाहिए, तो हम डायरेक्टली अपने पॉइंटर जो हमारे जिसमें जिस पॉइंटर में अपना एड्रेस स्टोर्ड है ना, हम उसके आगे स्टार लगा के ना उसकी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं कि हाँ जो अपना वेरिएबल जो है, जो भी एड्रेस इस पॉइंटर में स्टोर्ड है उस उस एड्रेस पे जाके क्या वैल्यू रखी है, हम उस वैल्यू को इस स्टार पी की मदद से एक्सेस कर सकते हैं। तो देखो हुआ क्या, हमारे पास एक आई था इंट आई, ठीक है। अब आई में हमने एक वैल्यू भी रखी है, ठीक है, मान लो जैसे आई में टेन रखा हुआ है, तो देखो आई वेरिएबल है, ठीक है, मेमोरी स्पेस में जो मेरी जो सिंबल टेबल मैंने आपको बताई थी कि एक सिंबल टेबल करके कुछ ऐसा होता है जिसमें पता चलता रहता है कि आई सेवन हंड्रेड पे है, जे किसी पे है, इस तरीके से। तो उसने बता दिया ठीक है आई सेवन हंड्रेड पे, ठीक है, तो आई मैंने सेवन हंड्रेड पे रख दिया, आई की वैल्यू है टेन, ये एड्रेस है सेवन हंड्रेड। अब देखो क्या होगा कि देखो int I is equal to ten, ठीक है, ये आई है सेवन हंड्रेड पे, यहाँ पर मैंने टेन रख दिया। फिर मैंने क्या किया, int star p is equal to M percent I, मैंने एक पॉइंटर बनाया, उस पॉइंटर में मैंने आई का एड्रेस रख दिया। तो देखो ये जो पॉइंटर है ना, ये भी तो एक वेरिएबल ही है, तो इसके लिए भी सिंबल टेबल में जाएगा एड्रेस अपने, मतलब सिंबल टेबल में एंट्री होगी कि हाँ भाई स्टार पी जो है वो एक एड्रेस पे स्टोर है, तो हम उस एड्रेस पे जाएंगे, उस एड्रेस पे हम क्या रखेंगे, हमारे जो आई का एड्रेस है ना सेवन हंड्रेड वो यहाँ रखेंगे। और ये जो पी है, इसके लिए भी सिंबल टेबल में कोई मेमोरी जाएगी। जैसे कि मान लो क्या हुआ कि आई किया, पहले आई के लिए एंट्री हुई, क्योंकि आई एक वेरिएबल है आई के लिए सिंबल टेबल में एंट्री हुई, ठीक है, ये सेवन हंड्रेड पर जाके स्टोर हो गया। फिर हमारा, हमने एक और वेरिएबल बनाया पी तो पी के लिए भी तो सेवन हंड्रेड वो सिंबल टेबल में जाके एंट्री होगी कि हाँ ठीक है जो पी आपका वेरिएबल है, वो मान लो एट हंड्रेड पे स्टोर हो गया। अब जो पी की वैल्यू होगी ना, जो पी में वैल्यू जैसे आई में वैल्यू टेन है तो पी में क्या वैल्यू होगी? पी में वैल्यू होगी आई का एड्रेस देखो हमने यहाँ पे लिखा हुआ है int star P is equal to M percent I ठीक है? ये हो गया। यहाँ तक कि ठीक है पी की वैल्यू आई का एड्रेस हो गई आई में अपनी टेन वैल्यू है, ठीक है? अब इसके बाद, अब हम मान लो हम dereferencing पे थे कि स्टार पी के तो देखो यहाँ पर हमने डी रेफरेंस कर दिया है कि सी आउट स्टार पी करेंगे तो यहाँ से हम डायरेक्टली वैल्यू एक्सेस कर सकते हैं। ये dereferencing हो गया। dereferencing को हम अगर मतलब लैंग्वेज में पढ़ना चाहें तो ये जो है ना, ये इंडिकेट कर रहा है give me the value pointed by P ये है इसका मतलब। स्टार पी अगर मैंने यहाँ लिखा है तो ये ये कहना चाह रहा है कि give me the value pointed by P P is the name of our pointer जो हमने पॉइंटर डिक्लेयर किया था उसका नाम पी है। तो give me the value pointed by P is ये dereferencing का मतलब होता है, ठीक है। अब आते हैं थोड़ा सा अरिथमेटिक की साइड पे। अगर जैसे कि देखो, हमने int i is equal to ten किया, ठीक है। उसके बाद मैंने एक पॉइंटर बनाया int star P is equal to M percent I ठीक है। अब मेरे पास आई है सेवन हंड्रेड पे स्टोर है, इसमें टेन वैल्यू है, ठीक है। एक तो इसका तरीका है कि मैं आई के थ्रू मतलब अपनी सिंबल टेबल में जाके देखूँ सिंबल टेबल में जाके देखूँ और वहाँ पे देखूँ कि ठीक है सेवन हंड्रेड पे स्टोर है। एक तो ये तरीका हो गया इस इस वैल्यू को एक्सेस करने का। एक मैंने पॉइंटर डिक्लेयर कर दिया तो मेरे पास पॉइंटर के पास भी ये वैल्यू आ गई कि हाँ पी पॉइंटर में सेवन हंड्रेड स्टोर है, तो मैं पी के थ्रू भी जाके इस वैल्यू को एक्सेस कर सकता हूँ। तो हमारे पास दो तरीके हो गए सेम वैल्यू को एक्सेस करने के। अब अगर मैं यहाँ पर आई प्लस प्लस कर देता हूँ, ठीक है, अब आई प्लस प्लस किया, आई प्लस प्लस का मतलब क्या है कि सेवन हंड्रेड आई हमारा सेवन हंड्रेड पे स्टोर है, तो सेवन हंड्रेड पे जो वैल्यू रखी है उसे जाके एक से इंक्रीमेंट कर दो तो वो ग्यारह हो गई। और इसके बाद अगर मैं स्टार पी करूँगा ना, C out of star P, तो वो मेरे को दस नहीं, वो मेरे को ग्यारह देगा, क्योंकि पी के थ्रू भी हम सेवन हंड्रेड पे जा रहे हैं और सिंबल टेबल उसके थ्रू भी हम सेवन हंड्रेड पे जा रहे हैं। जा तो हम सेम लोकेशन पे रहे ना, और मैंने आई प्लस प्लस करके सेवन हंड्रेड पर जो वैल्यू रखी थी उसमें इंक्रीमेंट किया है, तो अगर मैं स्टार पी करूँगा ना तो भी मेरे को इलेवन ही मिलेगा, टेन नहीं मिलेगा, ठीक है। सेम अगर मैं यहाँ पर कर दूँ star P प्लस प्लस, तो ये पी में सेवन हंड्रेड स्टोर है तो ये सेवन हंड्रेड पर जाके ही वैल्यू को चेंज करेगा, ये इलेवन प्लस वन यानी कि ट्वेल्व कर देगा इसे, ठीक है। और उसके बाद मैं अगर यहाँ पर सी आउट आई करूँगा तो मेरे को इसका आंसर जो मिलेगा वो ट्वेल्व मिलेगा। अब देखो एक केस ये भी हो सकता है कि मान लो मैंने किया int int a is equal to I, ठीक है, और फिर मैंने ए प्लस प्लस किया और फिर मैंने किया सी आउट ऑफ ए और C out of star P, ठीक है। तो क्या होगा, अब देखो मैंने ये क्या किया है ना, मैंने एक और वेरिएबल बनाया है ए, जिसमें मैंने अपनी आई की वैल्यू डाल दी है। बट क्या आई की वैल्यू चेंज हुई है? आई की वैल्यू चेंज नहीं हुई है, मैंने ए में आई की वैल्यू डाल दिया और उसके बाद ए को इंक्रीमेंट किया है। बट जो ए आई है ना वो तो मेरा एज इट इज़ है, आई मेरा पहले भी टेन था अब भी टेन ही है, बट ए प्लस प्लस करने के बाद जो ए में जो वैल्यू गई थी ना वो इलेवन हो गई है। तो मैं सी आउट ए करूँगा तो उसका आंसर तो इलेवन आएगा। अब मैंने किया है सी आउट स्टार पी, तो जो मेरा पी पॉइंटर है ना वो तो अब भी उस सेवन हंड्रेड वाली लोकेशन को एक्सेस कर रहा है। सेवन हंड्रेड, सेवन हंड्रेड पे क्या था मेरा आई था, ठीक है। और मैंने क्या होता है कि मैंने यहाँ पर आई ए को असाइन कर दिया है, बट मेरी आई की वैल्यू में कोई भी चेंज नहीं आया है। तो सी आउट स्टार पी का अभी भी क्या आंसर आएगा, टेन, ठीक है। ये बस थोड़ी सी बात थी कि हम अरिथमेटिक में कैसे देखते हैं Pointers को। बाकी हमने dereferencing देखी, हमने Pointers का सिंटैक्स देखा कि हाँ पॉइंटर डिक्लेयर करने का क्या सिंटैक्स है। ये एक बार और बता देता हूँ कि हम जब भी पॉइंटर डिक्लेयर करेंगे तो हम जिस टाइप की मतलब जिस टाइप के वेरिएबल का एड्रेस इसमें स्टोर कर रहे हैं वो हमारे पॉइंटर का डेटा टाइप होगा। फिर हम एक स्टार लगाएंगे, फिर हम पॉइंटर का नाम देंगे और उसमें अपने वेरिएबल का एड्रेस स्टोर कर देंगे। ये हमारा पॉइंटर डिक्लेयर करने का सिंटैक्स है। तो thanks for watching this video.